दोस्तों मैं संध्या मेरी किचन में आपका स्वागत है तो चलिए बना लेते हैं नई डिश तो आज हम बनाएंगे दाल मकनी आज मैं बना रही हूं दाल मकनी उसके लिए मैंने दाल को भीगो कर ओवरनाइट के लिए रख दिया था और मैंने इसका टोड़ी से नापकर दाल दाल लिए यह लगबत 100 ग्राम दाल है मैंने इसमें 20 ग्राम राजमा मिला आए है और मैं इसको अच्छे से धो लेती हूं इसका पानी भी निकाल लेती हूं इसके दो से तीन बार हम धोएंगे अर मैं इसको कुकर में उबलने के लिए रख देती हूं फूल करके यह डवल ह गुवर हों मेरी यह डाल है उसे भर करलो है किमें दोना अभी नहीं पानी कि मैं Mirror네요 और इसको यह डाल tutti मियी एक दालची El Galaxy और दो छोटी लल आची अगर आपके पास इसारी चीज्ञा हुआं तोcarbon बिना इसके भी इसको बना सकते हैं ऐसा जरूरी नहीं ते सारे मसाले इसके लिए चाहिए तो मैं इसको डाल के और इसमें नमक डाल के इसको बलने के लिए रख देती हूं एक चम्मस नमक मैं इसमें डाल रही हूँ, और इसमें कुछ नहीं डालना है, हल्दी में डालनी है, और मैं इसको उबलने के लिए रग देते हूँ, इसमें 4-5 सीटी लगेंगे, इसका टकन बंद कर देती हूँ, 5-6 सीटी हम इसमें लगवा देगे, दाल हमारे उबल चुकी हम इसको देख लेते हैं, 8-6 सीटी इसमें लग चुकी है, बहुत बढ़िया यह गल रही है, तो चली फ्रेंड्स इसमें तड़का लगा लेते हैं, तड़की के लिए हमने देशी घी लिया है, यहाँ पर मैंने एक चम्मस देशी घी लिया है, घी गरम हो चुका है, तो इस में डाल लेती हूं, मैं आदा चम्मत जीरा, चुटकी भर हीग, आपके पास जीरा जीरा हो तो शा जीरा भी ले सकते हैं, मैंने नॉर्मल वाला ही डाला है, अर मैं डाल दीए, दो कटी प्याज, प्याज को मैंने बारी तुकडों में काट लिया है, प्याज को मच्चे से भूलेंगे, प्याज को मैंने एक मिनुट भूल लिया है, और मैं इसमें अद्रक और लैसुन का पेस्ट डाल लेती है, एक चम्मत, और इसको भी भूल लेते हैं, इन दोनों को हम ब्राउन करने तक भूलेंगे, प्याज ब्राउन हो चूकी है, मैं इसमें टमाटो प्यूरी डाल देती हूं, मैंने टमाटो को उबाल के पीस हिया है, आप कच्चे टमाटो भी डाल सकते हैं, और मैं इसमें डालूगी, यहां पर मैं इसमें डालूँगी एक चम्मच लाल मेच और इसको मिक्स करूँगी और थोड़ा सा मैं यहां नमक डाल देती हूं क्योंकि डाल में भी पानी डालेगा तो इसलिए थोड़ा सा नमक इसमें मैं डाल देती हूं यह दाल मकनी बना रहे हैं, तो इस दाल में मकन बहुत जरूरी होता है। तो एक सी डेट जमच मैंने आपे मक्खन लिया है वैसे तो मेरे टमाटर उबलेव हैं इसमें मैंने उबाल कर टमाटर डालें तो मुझे इतना ज्यादा पकाने की जरूरत नहीं है लेकिन अगर कच्छे टमाटर आप डालें तो अच्छे से पकाएं मैंने यह इसको एक से दो मिनट के लिए पका लिया है अब में शेदाल डाल देती हूं और दाल में छु मैंने खड़े मसालें डालाते हैं नको तो पैन मेरा छोटा है तो मैं इसे वापस से कुकर में ही पलट लूँगी थोड़ा सा पकाने के बाद दाल अभी काफी गाड़ी है तो मैं इसमें थोड़ा सा पानी गरम उबला वर डाल देती हूँ क्योंकि इसको दाल को पकने में अभी भी 30 से 40 मिनिट लगेंगे इसको हम खूब पकाएंगे तो हम इसको डखकन लगा देते हैं और पकने देते हैं कि यहां पर मैंने फ्रेस मलाई लिए मैं उसको चान लेती हूँ जो दूद वाली मलाई है वही है आपके पास क्रीम है तो आप क्रीम भी यूज़ कर सकते हैं मलाई को चान कर में क्रीम का ही डो देने क्रीम की तरह ही बना रही हूँ मोटी मोटी मलाई उपर रह जाएगी और नीचे जो पतला बेस है वह निकल जाएगा तो जैसा हमारी क्रीम होती है एसी बन जाएगी अब दाल मखनी बना रहे हैं तो क्रीम की जरूरत तो जरूर पड़ेगी अगर बजार जैसी हलुआई जैसी बनाना चाहते हैं तो मक्षन और क्रीम दोनों की जरुरत होगी यह मैंने इसको चान लिया है और यह देखे हमें बिल्कुल क्रीम जैसा जो बेस है वो मिल गया है तो हम देख लेते हैं अभी दाल पक रही है अच्छे से इसको पतने देते हैं घुलने तक हम इसको पकाएंगे यह देखे दाल अब काफी पक चुकी है मैंने बोला था कि 30 से 40 मिनुट यह पकती है तो 20 मिनुट लगबग हो चुके हैं तो अब हम इसमें मिलाएंगे यह मेरी किचन का मसाला है इसमें धनिया, सोप, जीरा और काली मीर्च और थोड़ा सा चना पावडर में मैंने पीस करके इसको बनाया वा है तो गर्मियों के लिए मैंने मसाला बनाया है, रोस्ट करके बनाया हुआ है, तो मैं इसको यूज कर रही हूँ, आप चाहे तो थोड़ा सा गरम मसाला इसमें डाल सकते हैं, मुझे गरम मसाले की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैंने इसमें गरम मसाले उबालने में डाल दिये प्रくड़े पिल्कुल दाल लेती हुँ कृम जो मैश्क च्राप disappoint का एकठोरी क्रीम करें भूड है इंस है जो गोर्त kald यह को और इसको mix कर देते हैं अच्छे से, अब 10 minutes इसे हम और पकाएंगे, अब देखिए, बिल्कुल गाडा एकदम बिल्कुल बजार जैसा texture इसका आगया है, एकदम बिल्कुल वैसी ही लग रही है, जैसी हम बजार से लाते हैं, अब इसको थोड़ा सा और पका लेते हैं, पर लेलेटी मख्खम को फोड़ा सा गरम होने देते हैं बहुत ज्यादा हमें इसे गरम नहीं करेंगे हल्का सा इसको मेल्च करेंगे और इसमें डालेंगे एक चम्मस कलर वाली मेंच और थोड़ा सा डालेंगे पतुरी में आठी और मैंस को डाल में ढाल देती हूं तोड़ा सा मिस सा क'reस растin molal करते हूं अब हमारी दाल पक करके तयार proposal तई है। हम इसा बन बदते हैं, और इसको शरु ऐस家ण. तो मैं दाल को सर्व कर देती हूँ दाल मैंने सर्व कर दिये और मैंसे थोड़ा से सजा लेती हूँ थोड़ा सा मकन सजाने के लिए इस तरीके से दाल मकनी बन करके तयार है आप भी इस तरीके से इसको बना सकते हैं और जो मसाला मैंने इसमें डाला उसका लिंक में भेज़ दूंगे आपको डिस्क्रेक्शन बोक्स में तो बताइए मेरा मेरी है रेसिपी कैसी वनिए और कमेंट्स बोक्स में लिखकर बताएं और मेरी वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद